हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes करके एक और दूसरा चैनल है, अगर आप चाहो तो इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जरूर इसको स्टडी कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले यस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बड़ी न्यूज़ से रिलेटेड ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ पे सामने आ चुकी है। सो ये न्यूज़ किससे रिलेटेड है? सो दोस्तों ये न्यूज़ है rakesh jhunjhunwala जी की जो कंपनी है उससे रिलेटेड। सो आप सभी लोगों को पता है आरजे सर से रिलेटेड अभी हाल ही में ही हम लोगों को बैड न्यूज़ देखने को यहाँ पे मिली है। एंड उनकी जो कंपनी है रेयर एंटरप्राइज, आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा, रेयर इन्वेस्टमेंट। सो उस कंपनी ने दोस्तों यहाँ पे शेयर्स खरीदे हैं। यस, 42 लाख से ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पे खरीदे हैं। एंड ये जस्ट अभी अभी हम लोगों को खबर देखने को यहाँ पे मिली है। सो डेफिनेटली यहाँ पे आरजे सर की जो कंपनी है उन्होंने यहाँ पे शेयर्स खरीदे, इसलिए हम लोगों ने ब्लाइंडली कॉपी नहीं करना है, बट ज़रूर हम लोगों ने जो भी इंफॉर्मेशन हम लोग को मिलती है उससे रिलेटेड अगर आप चाहो तो इस कंपनी को स्टडी करने की कोशिश कर सकते हो, इस सेक्टर को स्टडी करने की कोशिश कर सकते हो। सो कंपनी का नाम क्या है? तो दोस्तों कंपनी का नाम है सिंगर इंडिया लिमिटेड। यस दोस्तों, सिंगर इंडिया लिमिटेड ये है इस कंपनी का नाम। और सिर्फ नाम पढ़कर अगर आप अंदाज़ा लगाना चाहोगे कि ये कंपनी कोई सिंगर मतलब सिंगिंग से रिलेटेड, म्यूजिक से रिलेटेड है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यस दोस्तों, ये कंपनी हम लोगों को अलग ही चीज़ में यहाँ पे काम करते हुए देखने को मिल जाती है। Stock Market में आपको पता ही है दोस्तों कि ऐसे बहुत सारे कंपनी है जिनके नाम अगर आप पढ़ोगे तो ऐसा लगेगा कि अच्छा ये कंपनी इससे रिलेटेड है, बट हकीकत में उनका बिजनेस उससे कोई लिंक ही नहीं रहता है, डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली उनका बिजनेस कुछ अलग ही रहता है। जैसे कि सिंगर इंडिया, जैसे मैंने आप लोगों को बताया, ये कोई सिंगिंग से रिलेटेड नहीं है, किससे रिलेटेड है हम लोग ज़रूर इसको यहाँ पे स्टडी करेंगे। सो, ऐसा ही एक और कौन-कौन से स्टॉक है आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, जिनके नाम दिखते कुछ है एंड उनका बिजनेस ही कुछ और है। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए कुछ सामने रख दूँ तो एक कंपनी है बॉम्बे ऑक्सीजन। यस दोस्तों, बॉम्बे ऑक्सीजन करके कंपनी है। सो, ऐसा लगता है कि ये कंपनी ऑक्सीजन बनाने का कोई काम करती है। एंड कोविड में भी आप लोगों को पता है कि इस कंपनी के शेयर्स में अपर सर मतलब भागते ही जा रहा था स्टॉक। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग, यहाँ पे ऑक्सीजन का शॉर्टेजेस चल रहा था, आप सभी लोगों को पता है। तो सभी लोगों को लग रहा था कि ये कंपनी ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है क्या, उससे रिलेटेड कोई बिजनेस करती है क्या, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। ये कंपनी फाइनेंस से रिलेटेड है, इन्वेस्टमेंट कंपनी है। सो राइट, ऐसे ही और कौन-कौन सी कंपनीज है अगर आपको पता है ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता देना, जिनके नाम पढ़कर लगता है ये कंपनी इसी से रिलेटेड होनी चाहिए, बट बिजनेस कुछ और ही है। बहुत सारे कंपनीज है। चलिए देख लेते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन किस कंपनी का नाम कमेंट सेक्शन में बताता है। तो चलिए वापस हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे इस कंपनी से रिलेटेड सिंगर इंडिया। आप देख सकते हो दोस्तों 14% की जंप देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। यस, आरजे सर की कंपनी, उन्होंने यहाँ पे इन्वेस्ट किया। एंड पाँच दिन की बात करें, पूरा पाँच दिन में नहीं, दो दिन में ही कंपनी 43% यहाँ पे भाग चुकी है। कल एंड पर आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे खबर सामने आ चुकी है कि आरजे सर की कंपनी ने इस कंपनी में बड़ा माल यहाँ पे उठाया है। सो ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। कंपनी का टाइप क्या है, mid cap, small cap, micro cap, business क्या है, राइट, सारी चीज़ें देखने की कोशिश करेंगे। उसी के साथ साथ जो आर्टिकल क्या है वो भी हम लोग यहाँ पे देख लेंगे एंड उसी के साथ साथ बैलेंस शीट भी क्या है उसको भी स्टडी करने की कोशिश जरूर करेंगे। सो दोस्तों अभी आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ये देखिए the share price of Singer India continue होते हुए देखने को मिले। सेकंड डे सेवनटीन अगस्त की भी बात करें, कल के दिन की भी बात करें, आज भी हम लोग को ज़बरदस्त मतलब 20% अपर सर्किट यहाँ पे हिट किया था। उसके बाद थोड़ा बहुत यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हुआ एंड इसके पीछे का रीज़न है, आप देख सकते हो Rakesh Jhunjhunwala rare investment. Yes, उन्होंने यहाँ पे खरीदे हैं 42 lakh shares in the company. ये चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। सो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर आप लोगों को ये डेटा अवेलेबल रहेगा, जहाँ पे रेयर इन्वेस्टमेंट में मतलब यहाँ पे हम कह सकते हैं 42 लाख पचास हज़ार शेयर खरीदे, प्राइस कितना है 53.50। ये हम लोग को फिलहाल तो डेटा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड रिटेल होल्डिंग करके है, उन्होंने यहाँ पे लगभग एक करोड़ बीस लाख शेयर्स यहाँ पे बेचे हैं। सो दोस्तों अगर हम लोग इस कंपनी की बात करें, बिजनेस की बात करें, तो आप देख सकते हैं कंपनी का बिजनेस क्या है। Singer India is one of the leading marketers of sewing machines and small home appliances appliances in the country, right. उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, इनके वेबसाइट के ऊपर हम लोग विजिट करते तो हम लोग को ज़्यादा समझ में आ जाएगा। बट उससे पहले आप देख सकते हैं, देखिए कंपनी के पास दो बिजनेस सेगमेंट हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, sewing products and home appliances like food processor, उसी के साथ साथ मिक्सर ग्राइंडर्स की अगर हम लोग बात करें, ड्राई आयन की बात करें, स्टीम आयन की बात करें, सैंडविच मेकर टोस्टर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, उसी के साथ साथ हैंड ब्लेंडर की बात करें, मतलब ऐसी सारी चीज़ों में कंपनी काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड रिसेंटली बात करें, the company recently added a range of room coolers and water heater to its product portfolio. So इसमें ये कंपनी का बिजनेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जहाँ पे आरजे की कंपनी ने इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे किया है। सो, ऐसी कंपनी की बैलेंस शीट कैसी है, चलो उसी के ऊपर आ जाते हैं। बट चलिए पहले कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कंपनी का market cap ultra micro cap दोस्तों 424 करोड़, बहुत ही छोटी कंपनी है। एंड अगर मैं इसके वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर लेता हूं तो आप लोगों को पढ़ने को यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे सारा डेटा बताया गया है। ये देखिए सेविंग मशीन की बात करें, किचन अप्लायंसेस की बात करें, यहाँ पे होम अप्लायंसेस, पर्सनल केयर, इससे रिलेटेड ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल रही है। ये देखिए इनके कुछ ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स भी बताए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फैन से रिलेटेड बातें उन्होंने सामने यहाँ पे करके रखी हुई है। तो बहुत ही छोटी कंपनी है, बट इससे रिलेटेड कंपनी का बिजनेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो अगर आप चाहो तो इसको फर्दर वेबसाइट पे जाके स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। कंपनी की बैलेंस शीट की बात करें तो रिजर्व्स हम लोग देख सकते हैं। छोटी कंपनी अभी माइक्रो कैप कंपनी है, मतलब क्या बैलेंस शीट ओके ओके टाइप की रहेगी। तो रिजर्व्स आप देख सकते हैं पचास, साठ, सिक्सटी सिक्स के रिजर्व से, चलिए अच्छी बात है। देन अगर हम लोग बात करें लॉन्ग टर्म बोरिंग, फिलहाल तो डेट फ्री हो चुकी है, कंपनी ने पहले कर्जा लिया था बट अभी खुद को डेट फ्री कर दिया, अच्छी बात है। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी जीरो यहाँ पे हो चुकी है, ये भी बहुत अच्छी बात है। एंड अगर हम लोग कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करें तो फिलहाल कंपनी के पास सात, पंद्रह, चौबीस, तो ये भी अच्छी बात है। सो एक माइक्रो कैप की बैलेंस शीट जैसी होनी चाहिए, बहुत ही शानदार बैलेंस शीट हम लोग को देखने को मिल रही है, इसमें कोई शक की गुंजाइश यहाँ पे नहीं है। बट बाकी भी परफॉर्मेंस यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कंपनी किस तरीके का बिजनेस यहाँ पे कर रही है, तो इसके लिए हम लोग को आना पड़ेगा कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स के ऊपर। सो रिसेंटली जो कंपनी ने क्वार्टरली रिजल्ट दिखा है जून में, आप यहाँ पे देख सकते हो, इतना कोई स्ट्रेंथ नज़र नहीं आया। मतलब इसके पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट तीन सवा तीन करोड़ के आसपास, साढ़े तीन करोड़ से ऊपर था, अभी कंपनी का प्रॉफिट केवल एक करोड़ के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो डेफिनेटली ऐसे कंपनी में लगातार टिके रहना बहुत ज़्यादा मतलब डिफिकल्ट होता है, राइट। क्विक डिसीजंस लेने पड़ते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं तीन करोड़ का प्रॉफिट सीधा एक करोड़ का हो गया। तो ऐसे मतलब बोलते हैं ना, जो कंपनी आप बहुत सालों साल से बिजनेस कर रही है तो उनका नाम बहुत बड़ा हो जाता है, तो हम लोग ऐसे कंपनीज के इस प्रकार के नंबर्स को हजम कर लेते हैं। बट जब छोटी कंपनी होती है माइक्रो कैप, तब इस प्रकार के नंबर्स को हजम करना थोड़ा सा डिफिकल्ट रहता है, जो कि आप देख सकते हैं कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हम लोग को घटते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। प्लस कंपनी के पीएनएल की बात करें तो प्रॉफिट को भी अगर हम लोग यहाँ पे देखें थोड़ा सा स्टेबल रहना मुश्किल ही रहेगा, क्योंकि माइक्रो कैप कंपनी है। तो आप देख सकते हैं तीन करोड़, दस करोड़, पंद्रह करोड़, सात करोड़, फिर वापस छः करोड़ के रेंज में आठ करोड़, नौ करोड़, ग्यारह करोड़, वापस आठ करोड़, तो स्ट्रगल तो यहाँ पे चल रहा है। साफ साफ हम लोगों को सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो इतना तो मैं कह सकता हूँ दोस्तों, देखिए कंपनी को डायरेक्टली हम लोग खराब तो नहीं बोल सकते, बट येस ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। रिस्क के आगे मैं आप लोगों को पता है बहुत बार ऐसे वेरी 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 ऐसे मैं लिख लेता हूँ, मतलब आपको पता चल जाता है कि कितना ज़्यादा रिस्क है इस कंपनी में। एंड माइक्रो कैप है, मतलब आराम से चालीस पचास साठ परसेंट कभी भी यहाँ पे गिरावट हम लोग को देखने को मिल सकती है। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि आरजे सर की कंपनी ने यहाँ पे कल एंड आज के दिन के हिसाब से यहाँ पे ज़बरदस्त तेजी देखने को मिले। इस कंपनी में बहुत बड़ा माल यहाँ पे फिलहाल तो उठाया है। सो, आखिरी सवाल यही रहेगा आप लोगों का कि क्या हम लोग भी इसमें इन्वेस्ट करें। अगेन गलत बात, जैसे मैंने कहा कि कोई भी कंपनी, कोई भी इंस्टीट्यूशन, कोई भी बड़ी व्यक्ति, उनकी कंपनी, कोई भी इनाम, मतलब अगर देखा गया किसी भी कंपनी को खरीदा है, डेफिनेटली मैं उस कंपनी को स्टडी करता हूँ, बिल्कुल भी मैं इग्नोर नहीं करता हूँ। मैं इस कंपनी को पूरा स्टडी करूंगा, प्लस इस सेक्टर को भी स्टडी करूंगा, राइट। क्योंकि अगर हम लोग देखेंगे होम अप्लायंसेस से रिलेटेड बड़े-बड़े इन्वेस्टर अलग-अलग कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो डेफिनेटली स्टडी करना पड़ेगा कि ऐसा क्या है, उन कंपनीज के नंबर स्टडी करने पड़ेंगे, बहुत सारी चीज़ें डिटेल में मैं स्टडी करूँगा। ऑब्वियसली मैं कोई ब्लाइंडली इन्वेस्ट करने वाला नहीं हूँ, राइट, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया। एंड अगर मुझे इंटरेस्टिंग लगा तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी नहीं, दो तीन पाँच क्वांटिटी से यहाँ पे लेके स्टार्ट भी यहाँ पे कर सकता हूँ, बट अभी फिलहाल तो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जस्ट अभी अभी हम लोग को एक खबर फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिली है। सो हम लोग कह सकते हैं इस कंपनी का अभी देख सकते हैं पाँच दिन, पाँच दिन भी नहीं, दो दिन में फोर्टी थ्री परसेंट भागा है, सर्किट के ऊपर सर्किट। एक महीने की बात करें तो ओवरऑल अभी रिटर्न्स तो अच्छे ही देखने को मिलेंगे, दो दिन में ही फोर्टी परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं तो अच्छा ही देखने को मिलेगा। एक साल के भी रिटर्न्स अगर आप देखोगे, ये देखिए फोर्टी सेवन देखने को तो मिल रहे हैं रिटर्न्स, बट इसमें से देखा गया तो दो दिन के ही रिटर्न्स 43 है। उसके पहले अगर आप देखोगे, ये देखिए कंपनी यहाँ से गिरावट यहाँ पे दिखा रही थी। इसका अर्थ ये नहीं कि ये खराब है करके, बट इससे ये पता चलता है कि मैंने अभी आप लोगों को क्वार्टरली नंबर दिखा दिए, थोड़ा बहुत भी क्वार्टरली नंबर्स में इधर उधर हुआ तो फटाफट प्रॉफिट बुकिंग हो जाती है। ये माइक्रो कैप कंपनी का सबसे रिस्की पार्ट होता है। इसलिए मैं छोटे इन्वेस्टर को कहता हूँ कि माइक्रो कैप कंपनी हम लोग को बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि रिटर्न्स हज़ार, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार परसेंट के रिटर्न, बट थोड़ा सा भी उन्नीस बीस हुआ तो वही कंपनी पचास साठ परसेंट कब टूट के नीचे आ जाए एंड लोअर सर्किट लगते लगते नीचे आ जाए और हमें संभलने का मौका भी नहीं मिल जाए, ऐसी बहुत बार चीज़ें मैं खुद यहाँ पे एक्सपीरियंस कर चुका हूँ। तो इसलिए कहना चाहूँगा ऐसे कंपनी में बहुत ही सोच समझ कर विचार करके इन्वेस्ट करना होता है। इवन दो अगर आपको कंपनी अच्छी भी लगे तो थोड़ा-थोड़ा करके इन्वेस्ट करना होता है, वो एक रिस्क हम लोगों को कवर यहाँ पे करनी होती है। पाँच साल के डेटा की बात करें तो आप देख सकते हैं इतना कुछ खास नहीं है, साइडवेज ही परफॉर्मेंस है। माइक्रो कैप है ना, माइक्रो कैप ठीक है, यहाँ पे थोड़ी ना कंसिस्टेंटली ऐसा भागेगा, बट स्टिल हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पे बड़े इन्वेस्टर ने पैसा लगाया। एंड ये देखिए कंपनी अभी की नहीं है, बहुत पुरानी कंपनी है, तब से लेके अभी तक कंपनी ने इतना कुछ खास परफॉर्मेंस यहाँ पे नहीं दिया है। बट ये बात भी हम लोग डिनाई नहीं कर सकते कि कंपनी अपने इस लेवल को तोड़ने के बिल्कुल करीब यहाँ पे आ चुकी है। इसके चलते ट्रेडर बहुत ही अच्छा खासा ट्रेडिंग के चलते इसमें पैसा कमाने की कोशिश कर सकते हैं। बट हम इन्वेस्टर है और इन्वेस्टर ने कंपनी के बिजनेस को सारी चीज़ों को समझकर ही इन्वेस्ट करना यहाँ पे होता है, ना कि आरजे सर की कंपनी ने यहाँ पे इन्वेस्ट कर लिया तो चलिए हम भी इन्वेस्ट कर लेते हैं। ये गलत टेक्निक है, मैंने इसके पहले भी आप लोगों को बहुत बार चीज़ें बताई है, क्योंकि आरजे सर ने भी बताया था कि वो भी गलत जाते थे, राइट। तो इसके चलते बहुत सारे लोग रिटेल इन्वेस्टर क्या करते थे, उन्होंने जो शेयर खरीदा वो भी खरीद लेते थे एंड बाद में उनको नुकसान हुआ इसलिए वो एग्जिट होते थे, तो रिटेल इन्वेस्टर को भी नुकसान होता था। तो ऐसी चीज़ें आप लोगों ने नहीं करनी है, डिटेल में इस कंपनी को स्टडी करना है, बस इतना ही मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा। एंड सेक्टर को भी स्टडी करना है, इसी सेक्टर से रिलेटेड अगर आपको कोई दूसरी और अच्छी कंपनी मिलती है आप वहाँ पे भी चाहो तो उसको स्टडी कर सकते हो। इस प्रकार से अगर आप मार्केट में आगे खुद से बढ़ना चाहते हो तो इस प्रकार से मेहनत करनी पड़ती है, कोई शॉर्टकट वाला यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा। तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो 25 वीडियोस के lectures है, बेसिक ऑफ Stock Market के lectures है, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए, कौन से अकाउंट के थ्रू आपने लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन किया है, जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।